नमो नमः। बच्चों, हम प्रीवियस क्लास में कारक के बारे में देखे थे। आज हम देखेंगे संधि के बारे में। संस्कृत व्याकरण अंतर्गत संधि है, हम संधि के बारे में देखेंगे। जब तक हमको संधि पता नहीं होगा तब तक हम संस्कृत में कुछ नहीं कर सकते हैं, ना कुछ पढ़ सकते हैं, ना कुछ समझ सकते हैं। हमको इसीलिए हमको क्या करना चाहिए, पहले संधि को समझना चाहिए कि संधि क्या है। चलो देखते हैं संधि क्या है। संधि, उसको हम संधि विच्छेद किए सम युक्त धि। शब्द का अर्थ, संधि शब्द का अर्थ क्या है, मेल या जोड़। तो हम हम ये जान गए कि हमारे जो संधि है, एक वर्ड जो संधि है, जो शब्द संधि है, उसका अर्थ क्या है, मेल या जोड़। ठीक है, हमको ये पता चल गया संधि का अर्थ है मेल या जोड़, लेकिन आ, हमको ये पता नहीं चला हम किसको जोड़ जोड़ेंगे। बा ये जो वर्ड मेल है, जो शब्द मेल है, हम किसको किसके साथ मेल करेंगे। मेल करने के लिए दो चीज़ चाहिए, चाहे दो शब्द चाहिए या दो इंसान चाहिए। जब हम एक इंसान के साथ एक इंसान को मिलाते हैं, हम किससे मिलते हैं, हम बोलते हैं ना हम उनसे मिलने जा रहे हैं, तो हम मिलने के लिए क्या चाहिए, और एक इंसान चाहिए जिसके साथ हम मिल रहे हैं। इस तो ये संधि का जब अर्थ हो गया मेल या जोड़, तो हम किसको मिलाएं, किसको मिलाएं, किसके साथ मिलाएं, इसीलिए हमको दो चीज़ चाहिए। चलो आगे देखते हैं हम किसको किसके साथ मिलाते हैं। देखिए, दो वर्ण के निकट आने से उनमें जो विकार होता है उसे संधि कहते हैं। जब दो वर्ण क्या करते हैं, निकट आ जाते हैं, निकटतर आ जाते हैं दो वर्ण, उनमें से जो विकार, विकार मतलब परिवर्तन, विकार का मतलब चेंज, विकार का मतलब परिवर्तन, जो विकार होता है उससे क्या कहते हैं, संधि कहते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि दो वर्ण का मेल को संधि कहते हैं, क्योंकि हम यहाँ संधि का अर्थ समझ गए कि मेल या जोड़, तो यहाँ हम समझ गए क्या, दो वर्ण मतलब दो वर्ण को जब हम मिलाते हैं, कैसे वर्ण, जो निकट आने से पर उनमें से परिवर्तन हो जाता है उसको हम संधि कहते हैं। इसी प्रकार की संधि के लिए दोनों वर्ण का निकट होना आवश्यक है। हम संधि करने के लिए क्या चाहिए, दोनों वर्ण का निकट आना आवश्यक है। हम किससे मिलने जा रही हैं, जिससे हम मिलने जा रही है बच्चों, वो हम उनके निकट नहीं जाएंगे, वो हमारे निकट नहीं आएंगे, हम कैसे मिलेंगे। तो दो इंसान जब मिलने के लिए निकट होना जरूरी है, उसी प्रकार दो वर्ण का संधि होने के लिए, मेल होने के लिए उन उन दोनों को निकट आना जरूरी है।
क्योंकि दूरवर्ती शब्द या वर्ण में संधि नहीं होता है, क्योंकि दूरवर्ती मतलब जो दूर दूर दो वर्ण को हम रखेंगे तो संधि नहीं हो पाएगा। वर्ण की इसी निकट स्थिति को ही संधि कहते हैं। वर्ण का इसी जो निकट स्थिति को जब दो वर्ण निकट आ जाते हैं उसी स्थिति को क्या कहते हैं, वो दो वर्ण आने के बाद जो परिवर्तन हो जाता है उसी को ही हम संधि कहते हैं। अतः संक्षेप में ये समझना चाहिए कि दो वर्ण के पास पास आने से उनमें जो परिवर्तन या विकार होता है उसे संस्कृत व्याकरण में संधि कहते हैं। तो इसका जो ये है, ये संक्षेप में क्या कहते हैं कि जब हम दो वर्ण के पास पास आने में उनमें से जो परिवर्तन आ जाता है या जो विकार आ जाता है उसको हम क्या कहते हैं संस्कृत में, संधि कहते हैं। देखिए उदाहरण, हिम युक्त आलयः हिमालयः। हिम, इसका जो लास्ट वर्ण क्या उच्चारण हो रहे, हिम अ, और इसका पहला वर्ण क्या उच्चारण हो रही है, आ। उसका अंतिम वर्ण और इसका पहला वर्ण ये दोनों निकटवर्ती है, ये दोनों निकटवर्ती है, क्योंकि इसमें क्या आ गया, हिम, हिम में अ आ गया और उसमें निकटवर्ती वर्ण क्या आ गया, आ आ गया, है ना बच्चे, क्या हो गया, आ हो गया। तो इसमें क्या परिवर्तन हो गया, हिमालय, हिम युक्त आलय हिमालय हो गया, क्योंकि इसका अंतिम वर्ण क्या आया, अ, इसका अंतिम वर्ण क्या आया, आ, अ और आ मेल होके क्या परिवर्तन हो गया, आ हो गया, हिमालय हो गया। फिर देखो यहाँ रमा युक्त ईशः, इसका अंतिम वर्ण क्या है, आ, इसका पहला वर्ण क्या है, ई, क्या हो गया, परिवर्तन होके ए, इसमें क्या परिवर्तन हो गया, रमेशः। फिर थर्ड में देखो सूर्य युक्त उदयः, यहाँ यहाँ तक बच्चों समझ लिए हम संधि किसको कहते हैं। अभी देखेंगे संधि के भेद व प्रकार। जब हम समझ गए कि संधि किसको कहते हैं, संधि ये हुआ कि संधि का अर्थ हुआ मेल। जब हम दो वर्ण क्या होते हैं, निकटतर आ जाते हैं, उनमें से जो परिवर्तन हो जाता है उसको हम संधि कहते हैं। एक छोटा सा स्टोरी बताती हूँ आप लोग। जब हमारे समाज में हमारे समाज के बात छोड़िए, जब आपके स्कूल में आपके सारे दोस्त आपके साथ रहते हैं, आपके क्लासमेट रहते हैं, कोई न्यू एडमिशन आ गया, कोई नया बच्चा आ गया आपके स्कूल को, जब नया बच्चा आपके क्लास में आ गया, आप क्या करते हैं? धीरे धीरे उनसे बात करते हैं, उसके साथ बात करने से क्या हो जाता है? दोस्ती बन जाता है, दोस्ती हो जाता है दोनों के बीच में, दोनों के बीच में अच्छे रिलेशन बन जाता है। उसी प्रकार जब वो आपके पास, वो जब उसके घर में था, आप उन, उसको नहीं जानते थे वो कौन है क्या है। जब स्कूल आया, आप लोग के पास बैठा, आप लोग के साथ पढ़ाई किया, आप लोग के साथ खेला, तो आप लोग क्या किए? उसके बारे में समझने लगे, उसके बारे में जानने लगे, फिर दोनों के बीच में दोस्ती हो गया। उसी प्रकार जब दो वर्ण क्या होते हैं, निकटतर आ जाते हैं, उनमें से जो परिवर्तन हो जाता है, जब वो नया आया था आप लोग के स्कूल को, आप नहीं जानते थे उसके बारे में, तो किसी के साथ दोस्ती नहीं हुआ था। जब दोनों के बीच में बातचीत हुआ, दोनों निकटतर आ गए, क्या हुआ? दोस्ती हो गया दोनों के बीच में। उसी प्रकार जब दो वर्ण निकटतर आ जाते हैं, तभी क्या हो जाता है? परिवर्तन हो जाता है। जब दोनों अनजान थे, आप दोनों अनजान थे, जब जाने दोनों दूसरे के, एक दूसरे के बारे में, क्या हुआ? दोस्ती हो गया। उसी प्रकार जब दो वर्ण निकटतर हो जाते हैं, क्या हो जाता है? परिवर्तन हो जाता है। जब परिवर्तन हो जाता है, क्या होता है? संधि हो जाता है। वही परिवर्तन को संधि कहते हैं। चलो देखते हैं संधि के प्रकार व भेद। संस्कृत भाषा में संधियाँ तीन प्रकार की होती हैं। संधियाँ कितने प्रकार की? तीन प्रकार की होती हैं। संस्कृत में संधियाँ तीन प्रकार की होते हैं। एक है स्वर संधि, दूसरा है व्यंजन संधि, तीसरा है विसर्ग संधि। चलो देखते हैं स्वर संधि किसको कहते हैं। दो स्वर के मेल से होने वाले विकार व परिवर्तन को स्वर संधि कहते हैं। जब दो स्वर बन क्या होते हैं? मेल हो जाते हैं। दो स्वर हम पहले देखे हैं, संधि का अर्थ है मेल, तो स्वर संधि में क्या होगा? दो स्वर बन क्या होंगे? मेल हो जाएँगे। और दो स्वर जब मेल हो जाएँगे, उनमें से जो परिवर्तन आएगा, उनमें से जो विकार आएगा, उसको क्या कहेंगे? स्वर संधि कहते हैं। देखिए, स्वरेण सह स्वरस्य मेलन एव, मेलन, मेलनम एव स्वर संधि इत्युच्यते। अर्थात केनाचित् स्वरेण सह, कोई भी एक स्वर के साथ, कस्यचित् स्वरस्य मेलनेन, कोई भी एक स्वर का मेलन जब मेलन होता है, जब जोड़ जाते हैं, यह विकारः जायते, जो परिवर्तन आता है, तत् विकार प्रक्रिया विशेषः, उसी विकार को, उसी परिवर्तन का प्रक्रिया को स्वरसंधि नामना अभिज्ञायते। स्वरसंधि के नाम से हम जानते हैं। अभिज्ञायते मतलब जानना, हम जानते हैं किसके नाम से? स्वरसंधि नामना, स्वरसंधि के नाम पे। जब केनाचित स्वरेण सह कोई भी एक स्वर के साथ कस्यचित स्वरस्य मेलनेन कोई भी एक स्वर का मेल हो जाता है, यह विकार जायते, जो जो विकार आ जाता है, जो परिवर्तन आ जाता है, तद विकार प्रक्रिया विशेष, उसी प्रक्रिया, उसी तद विकार, तद परिवर्तन, विकार का मतलब क्या है? परिवर्तन, तद विकार, तद विकार प्रक्रिया विशेष, उसी विकार को, उसी परिवर्तन विशेष को क्या कहते हैं? स्वरसंधि नामना अभिज्ञाते, स्वरसंधि के नाम से हम जानते हैं। चलो उसका उदाहरण एक दो देख लेते हैं। देखिए उदाहरण, देव युक्त आलय, देव देव, उसका अंतिम वर्ण क्या है? अ है। अ क्या है? स्वर वर्ण है। इसका पहला वर्ण क्या है? आ है। ये भी स्वर वर्ण है। अ युक्त आ मिलके क्या हुआ? आ हुआ। इसमें क्या परिवर्तन आ गया? देवालय। देखो ये परिवर्तन आ गया, देवालय। विद्या युक्त अभ्यास, विद्याभ्यास। देखिए इसका अंतिम वर्ण क्या है? विद्या आ। इसका अंतिम वर्ण क्या है? अ। इसमें देखिए आ भी एक स्वर वर्ण है, अ भी एक स्वर वर्ण है, दोनों का जब मेल हो गया क्या हो गया? परिवर्तन। क्या परिवर्तन आ गया? क्या विकार आ गया? आ। क्या हो गया? विद्याभ्यास। देखिए यहाँ आ आ गया। इसमें कवि युक्त इंद्र, इसमें अंतिम वर्ण क्या है? हर्षई। इसमें पहला वर्ण क्या है? हर्षई। इसमें क्या आ गया? दीर्घई। क्या आ गया? दीर्घई। देखिए यहाँ परिवर्तन आ गया। यहाँ कविंद्र। इसमें देखिए हित युक्त उपदेश, क्या हुआ? हितोपदेश। हितोपदेश। इसका पहला वर्ण, इसका अंतिम वर्ण क्या है? हित का अ। इसका पहला वर्ण क्या है? उ। क्या आ गया? ओ। क्या आ गया? ओ। ये भी स्वर वर्ण है, ये भी स्वर वर्ण है, इसमें क्या हो गया? विकार आ गया, परिवर्तन आ गया, इसीलिए हितोपदेश हो गया। बच्चों ये हुआ हमारे स्वर वर्ण। और स्वर वर्ण पता है? स्वर स्वर संधि, ये स्वर संधि नेक्स्ट क्लास में हम क्या देखेंगे? स्वर संधि का प्रकार। फिर।